Welcome MY DEAR STUDENT, आपका स्वागत है। Exercise 7.2 क्वेश्चन 5 का हल हम करने जा रहे हैं। इसके अंदर दिया गया है A B C, A B C और D B C, D B C यानी ये वाला और ये वाला, ये दो ट्राइंगल्स हैं, ये आइसोसेलेस हैं यानी समद्विबाहु हैं और एक ही बेस पर है बी और सी के ऊपर। आपको बताना है कि A B D, A B D यानी ये जो कोण है ये और ये कोण जो है ये दोनों समान है। देखिए ए बी सी ट्राइंगल जो है ए बी सी द्विबाहु है यानी इनकी दोनों भुजाएं बराबर है। ठीक है, तो जब दोनों भुजाएं बराबर होगी तो उसके सामने वाले दोनों कोण भी बराबर होंगे, यानी कोण ए बी सी, ये जो कोण ए बी सी है ये वाला, ठीक है, कोण A B C, triangle A B C में कोण A B C is equal to कोण बी सी ए, ये वाला बी सी ए, ये दोनों कोण बराबर है। इसी तरह से ट्राइंगल बी डी सी, ठीक है, ट्राइंगल बी डी सी में, बी डी सी में कोण कौन सा, ये वाला, यानी कि डी बी सी, कोण D B C is equal to कोण कौन सा, ये वाला, यानी कि बी सी डी। ठीक है, ये आपका एक, ये दो नंबर आपका समीकरण बन गया, यानी ये कोण और दोनों कोण बराबर है क्योंकि ये दोनों भुजाएं भी बराबर है, ये भुजा और ये भुजा समद्विबाहु है, इसलिए दोनों भुजाएं बराबर है, इससे सामने वाले दोनों कोण भी बराबर है, ये कोण और ये कोण, बी कोण और सी कोण दोनों बराबर है, ये हमें पता लग गया। अब देखिए इन दोनों को, ये कोण और ये कोण बराबर है, यानी हम शॉर्ट में लिखें कि कोण, कोण ए बी सी, इसके अंदर ये कोण ये जोड़ दो आप, ठीक है, ये कौन सा है, ये आपका डी बी सी, ये दोनों को जोड़ देंगे, और ये कोण कौन सा है, ये कोण है ए सी बी, ये ए सी बी है, ए सी बी, और इसमें जोड़ देंगे कौन, ये कौन सा है, बी सी डी, तो क्योंकि दोनों बराबर हैं, ये और ये बराबर है और ये और ये बराबर है, इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि ठीक है, कोण ABD is equal to कोण ACD, ये दोनों समान हैं। ये हमने दर्शा दिया, ये हमने सिद्ध कर दिया है, सिद्ध है, प्रूव्ड। अगर आपको अच्छी तरह से समझना है तसल्ली से तो आप इसको पॉज कीजिए और इस पेज को पढ़ लीजिए आराम से, आपको समझ में आ जाएगा। आप नोट भी कर सकते हैं। Thank you my dear student, please like and subscribe.